हेलो एवरीवन, राधे राधे। और कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सभी लोग अच्छे हों। सो, आज ये जो वीडियो है ना, इस वीडियो से आप ज़रूर कुछ ना कुछ सीख कर जाओगे, बिकॉज़ मैंने रेदर देन कि मैं सामने से बैठ के आपको कुछ चीज़ें अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहती हूँ, कुछ फैक्ट्स बताना चाहती हूँ जो मैंने खुद ने, I was seventy three जब मैं सेवेंटी थ्री की थी और आज मैं फिफ्टी फोर की हूँ। सो, मैंने ऑलमोस्ट उन्नीस से बीस किलो कम कर लिया है सिक्स मंथ में। वो कैसे, वो सारी चीज़ें अगर आपने ठान लिया अपना वेट लॉस करने के लिए तो ये आप, ये वीडियो आपके लिए थोड़ा मोटिवेट कर सकता है। तो मैं कुछ चीज़ें बताना चाहती हूँ जो आप इसमें आप मुझे देख रहे हो, ये मैं एक्सरसाइज़ कर रही हूँ। कोई भी एक्सरसाइज़ करें आप, सबसे पहले तो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है एक्सरसाइज़ अपनी लाइफ में ज़रूर इंक्लूड करें। ज़रूरी नहीं है जो मैं कर रही हूँ वो करना है आपने, आप कुछ भी करें, प्राणायाम करें, वॉकिंग करें, योगा करें, अनुलोम विलोम करें, जुम्बा करें या नॉर्मल एक्सरसाइज करें, but give at least thirty to thirty five minute active रहें अपने पूरे दिन में। जो आप घर के काम करते हैं ना वो इंक्लूड नहीं होता है कभी भी, आपको अलग से देने हैं। तो ये एक फ़र्स्ट फैक्ट है और ये एक लाइफ लेसन है। ज़रूरी नहीं है कि आप वेट लॉस करो तभी करो, नहीं, ये आपकी एक लाइफस्टाइल में ऐड होना चाहिए चाहिए। तो चलिए अभी हम वीडियो को शुरू करते हैं और कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहती हूँ जो कि फैक्ट हैं अपनी अच्छी लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए या वेट लॉस करने के लिए। ठीक है, मैं कभी भी वेट लॉस टर्म नहीं यूज़ करना चाहती हूँ, एक अच्छी लाइफस्टाइल जीने के लिए ये बहुत ज़रूरी है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये सभी के लिए लागू है, उनके लिए नहीं कि जो वेट लॉस कर रहे हैं या इस जो मैं पॉइंट्स बता रही हूँ वो ऐसा भी नहीं है कि किस कोई मेडिकल प्रॉब्लम है तो वो ये फॉलो नहीं कर सकता है या नॉर्मल है वही फॉलो कर सकती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सो एंड में अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक like and subscribe and share ज़रूर करना। और हाँ, अगर आप पतला होना चाहते हैं और आपने ठान लिया है कि आप दुबले होके रहेंगे या आप सीरियस हैं इस मामले में इसको लेके, तो ये कुछ आदतें आपको मॉर्निंग की चेंज करनी ही होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जो कि टेन ट्रूथ हैं, how I lost my weight twenty K G in six month with no diet plan. तो पहला तो पॉइंट यही है कि कभी भी कोई भी आप डाइट प्लान फॉलो मत करो या स्टार्ट मत करो जो कि आप लाइफ टाइम फॉलो नहीं कर सकते हो। इवन मैं खुद कह सकती हूँ मैंने वो कोई भी डाइट प्लान फॉलो नहीं किया जो कि मैं लाइफ टाइम फॉलो नहीं कर सकती हूँ। तो ऐसे डाइट प्लान का क्या फ़ायदा कि आप वेट लॉस कर लो, उसके बाद फिर अपने नॉर्मल रूटीन पे आओ, क्योंकि आप वो फॉलो नहीं कर सकते हो लाइफ टाइम, तो आपका वेट गेन फिर से हो जाएगा। तो हमेशा वो चीज़ फॉलो करो, अपने डाइट प्लान खुद बनाओ, because you are your dietitian.
आप अपने बॉडी के खुद के डाइटिशियन हो, किसी की ज़रूरत नहीं है अपने, सिर्फ एक मोटिवेशन चाहिए आपको एंड अपने आप को समझने की ज़रूरत है। कोई भी आपके लिए कुछ नहीं कर सकता है, आप खुद कर सकते हो। तो आप वो चीज़ डाइट प्लान करो जो आप पूरी लाइफ कर सकते हो अपने घर में। सभी के घर में वो सारी फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं। पूरा डाइट प्लान आपके किचन में ही अवेलेबल है, कुछ भी बाहर से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। जो आप रोज़मर्रा में खाते हो ना, सबकी लाइफ अलग है, सबकी सिचुएशंस अलग हैं, सबकी अर्निंग अलग है, सबकी फैमिली बैकग्राउंड अलग है, बट काम एक ही करना है। अगर कुछ करना है, लाइक हमें दुबले होना है तो हम कैसे हों, किसी की डाइट प्लान के अकॉर्डिंग मत हो, आप अपने ऊपर काम करो और वो चीज़ करो जो आप अपने डेली घर में खाते हो, उससे अपना डाइट प्लान बनाओ।
आज के ब्लॉग को इधर ही एंड करती हूँ। मिलती हूँ कल फिर से एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। कल सेकेंड डे ऑफ नवरात्रि आएगा।
तो आप देख सकते हो मेरा ये फ़ोटो, तो मैं अभी ऐसी नहीं थी जो आज मैं प्रेजेंट में हूँ।
और ये देखिए मेरी फ़ोटो फाइनली अगस्त्या ने खींची है कैसे भी करके। पता ना कैसा लगा आज का व्लॉग, कमेंट ज़रूर करना।
मैं कैसी थी और जो मैं जैसी थी उसमें भी मैं ब्यूटीफुल थी, बट मुझे ऐसा चाहिए था, इसलिए मैंने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया।
एंड और व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को।
तो ये देखिए, ये आज से सिक्स मंथ का पहले का व्लॉग है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस व्लॉग से मैंने सोचना चालू किया था कि मुझे क्या करना है, और क्योंकि घर में सभी के काम होते हैं, मैं भी एक मदर हूँ, मेरे भी घर में काम होते हैं, बच्चे को स्कूल छोड़ना, इन सब के बावजूद भी आपको खुद के लिए अपने लिए टाइम निकालना होगा। कोई दूसरा आपके लिए करके नहीं जाएगा। ये एक बहाना होता है कि हम तो नहीं कर सकते हैं और हमारे बच्चे हैं, पति है, घर में ये काम है, वो काम है, खुद के लिए कहाँ से टाइम निकालें। यार मुझसे तो भूखा नहीं रहा जाता, यार मैं तो नहीं रह सकती हूँ, मैं तो बाहर बहुत ज़्यादा खाने का होता है। पचासों मतलब इतने बहाने मिल जाएंगे आपको कि आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो first of all prepare yourself, तभी आप कुछ कर पाओगे। दूसरा, चलिए दूसरा बताती हूँ कि कभी भी सुबह उठ के चाय एंड कॉफ़ी नहीं लेना है। उससे पहले कोई भी आप आधा बनाना या सोक्ड बादाम ले लें। ये तो मैं इसीलिए बता रही हूँ कि चलो बहुत लोग गर्म पानी नहीं ले पाते हैं, फिर भी मैं उसको अवॉइड कर रही हूँ। एटलीस्ट चाय पीने से पहले एक आधा बनाना ले लो या सोक्ड बादाम या कुछ भी ले लो, अरे गरी का टुकड़ा ही ले लो, उसके आधे पौन घंटे बाद चाय लो, ठीक है। और ध्यान रखें अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तो eating every two hours very important. हर दो घंटे में आपने खाना है कुछ ना कुछ अकॉर्डिंग टू your choice, ठीक है। ये सिर्फ मैं चीज़ें बता रही हूँ, अब इनको इम्प्लीमेंट कैसे करना है वो भी मैं आगे आपके लिए वीडियोस बनाऊंगी। अभी मैंने सोचा है कि जो मैंने सिक्स मंथ में किया है मैं बताती हूँ आपको, बट एटलीस्ट मैं इसलिए ज़्यादा डिटेल में नहीं बताती हूँ, ना ही मैंने वीडियोस बनाई। मैं नहीं चाहती आप मेरा फॉलो करो, बट एटलीस्ट मैं आपको मोटिवेट तो कर सकती हूँ ना, मैं अपना तो दिखा ही सकती हूँ कि मैंने कैसे किया है, है ना। तो ये थर्ड पॉइंट आपने जैसे मैंने बोला eating every two hours is very important.
उसके अलावा fourth point, having your dinner closer to your sunset, means अपना जो डिनर है ना वो सनसेट, मतलब उतना तो नहीं हो पाता कि साढ़े छः बजे हम खल कर लें, तो एटलीस्ट साढ़े सात से पौने आठ तक आपका डिनर हो जाना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट, एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है, जो कि हम हेट करते हैं और पसंद क्या करते हैं, खाना, लेकिन फिर भी पैंतीस मिनट की एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है, है ना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये व्लॉग तब का है जब मैं सिर्फ सोच रही थी, मैं कुछ करती भी नहीं थी, लेकिन सुबह साढ़े पाँच बजे उठ के फिर भी मैं वॉक करती थी। मेरा वेट लॉस तो नहीं हो रहा था उस टाइम पे, बट मैं एक्टिव थी, ठीक है, मुझे कोई बीमारियां नहीं थी, कुछ भी नहीं था मुझे। और जो थायराइड है वो तो मुझे शादी से पहले का है, वो जेनेटिक है। सिक्स्थ पॉइंट, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहें, सीढ़ियाँ उतरें चढ़ें, फ़ोन पे बात कर रहे हैं तो वॉक करके करें, अगर एक्स्ट्रा टाइम नहीं है कुछ भी करें, जैसे काम भी करते हैं, कुछ लोग काम भी नहीं करते हैं ना घर का, तो उनको एक्टिव रहना चाहिए। Seven, eating healthy food, think global and eat local, मतलब हेल्दी फूड ही खाना है, रीजनल फूड खाना है आपने, आपके आसपास में जो सब्जियां मिल रही हैं, जो फ्रूट मिल रहे हैं, वही खाना है। ज़रूरी नहीं है आपको चिया सीड्स खाना है, पुडिंग खाना है या कुछ प्रोसेस्ड फ्रूट खाना है जो डाइटिशियन के नाम पे जो बोलते हैं ना इसमें बहुत ज़्यादा है, लाइक प्रोटीन पाउडर है, कोई नहीं खरीद सकता है प्रोटीन पाउडर, बहुत महंगा आता है, तो आप सत्तू खाएं, है ना। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं चीज़ें चेंज करने के लिए लाइफ में, पैसे की ज़रूरत नहीं है वेट लॉस के लिए। Eight point, saying no to sugar and processed food. Sugar को बाय बाय करो। अगर आप मॉर्निंग में टी भी ले रहे हो ना, एकदम से नहीं छोड़ सकते हो, एक चम्मच डालते हो तो आधी चम्मच डालो, आधी चम्मच से ज़ीरो पे आओ, या बिल्कुल हल्की डालो कि कड़वी ना लगे जाए। और शुगर में चाय का ही नहीं रहता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मिठाइयाँ होती हैं, हलवा होता है, बहुत सारी चीज़ों में शुगर पड़ती है। नाइन्थ नाइन्थ पॉइंट क्या है, वाटर बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। वाटर एंड आपकी गट हेल्थ के लिए वाटर बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, डाइजेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। तो एटलीस्ट तीन लीटर पानी आपने पीना है पूरे दिन में। और टेंथ पॉइंट बताऊं क्या है, जो स्टार्टिंग में बोला था, स्टार्ट अभी करो, स्टार्ट नाउ. ये मत बोलो मंडे को करूँगी, अगले मंथ करूँगी, या नए साल पे कर लूँगी, यार बर्थडे के बाद करूँगी, यार बर्थडे के बाद नहीं, शादी अटेंड करनी है उसके बाद करूँगी, नहीं, आज से ही करो और बहुत स्लोली करो। मैंने पहले ही कहा है, कभी किसी का डाइट प्लान मत पूछो, कुछ भी मत पूछो, डाइट प्लान खुद बनाओ आप। अगर वीडियोस देखते भी हो वो मोटिवेशन के लिए देखो, वैसा फॉलो नहीं करना है। एक होता है ना, लाइक मैं सोच रही हूँ कि जैसे अगर मैं आज बोलूँ चलो चैलेंज हम शुरू करते हैं, पाँच किलो कम करते हैं महीने में, तो मैं जो अपने ब्रेकफास्ट में खा रही हूँ वो ज़रूरी नहीं है आपने खाना है। अगर कोई चिया पुडिंग खा रहा है ब्रेकफास्ट में तो आप बेसन का चीला भी खा सकते हो, उससे भी वेट लॉस होगा। तो कॉपी करके ही वेट लॉस नहीं होगा, सिर्फ मोटिवेशन चाहिए, उसकी ज़रूरत है। तो आप देख सकते हो कि अभी इसमें जो मैं आपको दिख रही हूँ सिक्स मंथ पहले का है, ठीक है। तो ये जितने भी आपको काम दिख रहे हैं ना वो मैं आज भी करती हूँ, लेकिन मैं इधर से उधर पहुँच चुकी हूँ जो आपने स्टार्टिंग में देखा है। तो आप कमेंट ज़रूर करना कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। एंड इफ़ यू वांट, मैं बहुत सारे ऐसे मोटिवेशनल वीडियोस बना सकती हूँ जो कि आपको इंटरेस्ट भी आएगा देखने में, मोटिवेट भी लगोगे। और मैं पता है चाहती तो मैं सामने बैठ के भी इतनी जितना मैंने बोला है ना बोल सकती थी, बट आपको सामने से मैंने डेमो दिखाया, ट्रांसफे ट्रांसफॉर्मेशन ये लाइव दिखाया है मैंने। जितना मैं बोलती ना उतना आपको उतना बोलते बोर हो जाते, पाँच मिनट देखते फिर छोड़ देते कि चलो। लेकिन अभी आप देख रहे हो ना मुझे सामने से मैं क्या थी और क्या हो गई। लेकिन हाँ, जो अभी भी हूँ वो भी मैं हेल्दी हूँ, बिकॉज़ मैं इस टाइम पे भी बहुत ही हेल्दी लाइफ फॉलो करती थी। मैं बहुत बाहर का नहीं खाती थी, योगा करती थी, बट हाँ वेट लॉस करना था मुझे। एंड यू कैन सी अभी मैं और इसमें और आज में मेरे अंदर कितना चेंज आया, मेरी स्किन, मेरे बाल, मेरे हेल्थ में कितना ग्लो कर गई हूँ। लेकिन ये चीज़ गलत है, जो लोग मोटे होते हैं फिर पतले हो जाते हैं वो एजेड लगने लगते हैं, झुर्रियाँ आ जाती हैं उनके फेस पे। मेरे में तो ग्लो आया क्योंकि मैंने डाइट नहीं किया है, ना ही मैंने कोई डाइटिशियन को आ, वो किया है, क्योंकि मुझे लगता है मैं कुछ बोलना नहीं चाहती यार, वो लोग तो बहुत कम खाने को बोलते हैं और वो पॉसिबल ही नहीं था मेरे लिए। मैं खुद की डाइटिशियन ही बनी हूँ और ख़ुद मैंने जो किया है अपने आप से किया है, किसी से मैंने कोई सलाह नहीं ली। लेकिन हाँ, एक फ्रेंड को ज़रूर पकड़ाया है, उसने भी मेरे साथ आ, बहुत अच्छा काम, अंजू कुंडला नाम है उनका, उन्होंने मुझे बहुत मोटिवेट किया है। मैंने बहुत बार गिव अप भी किया है, उन्होंने मोटिवेट किया है, है ना। आज वो वेट लॉस कर रही हैं तो मैं उनको मोटिवेट कर रही हूँ, है ना। तो कोई ना कोई घर में एक को पकड़ लो, फ्रेंड हो, हस्बैंड हो, मम्मी हो, पापा हो, जो आपको मोटिवेट करें। जो डिमोटिवेट करते हैं ना लोग, उनको कट ऑफ कर दो कुछ दिन के लिए, ना व्हाट्सअप ना कॉल, बिल्कुल भी दूर ही बना लो आप, है ना, तभी आप कुछ कर पाओगे। तो चलिए आज का वीडियो आपको कैसा लगा <laughs> ज़रूर कमेंट करना। आई होप आपको अच्छा लगा हो। एंड uh, अगर सच में अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, मैं फिर से बोलूँगी आज से शुरू करो और ख़ुद से शुरू करो। एंड जो अभी आप डेली लाइफ में आपके घर में खा रहे हो ना, उसको थोड़ा फेरबदल करना है, आपने पोर्शन में कंट्रोल करना है, थोड़ा ऑयल में कंट्रोल करना है, चीनी में कंट्रोल करना है, एक्सरसाइज करनी है, योगा करना है, खुश रहना है। हाँ, ये चीज़ मैं कैसे भूल गई। अगर आपकी लाइफ में स्ट्रेस चल रहा है, खुश नहीं रह रहे हो, कोई प्रॉब्लम है, तो रुक जाओ, उसको जाने दो।
और कहते हैं ना, खुशियाँ ऑल द टाइम रहती ही नहीं है, कहाँ तक वेट करोगे, ये बात भी सही है। तो फिर अगर आप ऐसा कर सको कि चाहे दुख हो चाहे गम हो कुछ भी हो, खुश रह सको तो ही करो। अगर आपकी लाइफ में, आपकी ज़िंदगी में स्ट्रेस है तो वेट लॉस फिर भी नहीं होगा। वेट लॉस तो छोड़ो, हेल्थ वैसे ही चली जाती है, है ना। तो always try to keep yourself happy, क्योंकि इस दुनिया में कोई हमेशा खुश रह ही नहीं सकता है, खुद को ही रखना रहता है। तो चलिए आज के ब्लॉग को इधर ही एंड करती हूँ, मिलती हूँ कल आपसे, तब तक के लिए अपना ख्याल।